Welcome back, मैं हूँ ईशान और आज के हम बात करने वाले preboard एग्जाम्स के बारे में। और ऐसे में सभी बच्चों के मन में ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा उठ रहा है कि भैया preboard एग्जाम जस्ट आने वाले हैं और बोर्ड की तैयारी करते करते preboard बीच में आ चुके हैं, क्या इन preboard के मार्क्स बोर्ड में मैटर करते हैं और या अगर हम preboard में कम नंबर ले आते हैं तो क्या बोर्ड में हम फेल हो जाते हैं या नहीं। इस टाइप के क्वेश्चन आप सभी दिमाग में बहुत ज़्यादा चल रहे होंगे और काफ़ी ज़्यादा बच्चे preboard को लेकर बहुत ज़्यादा पैनिक है। आप क्योंकि आपका जो सिलेबस है वो आपने बहुत लेट स्टार्ट करा है काफ़ी ज़्यादा बच्चों ने, और स्टार्ट करते आपके जस्ट preboard आ चुके हैं। और काफ़ी ज़्यादा बच्चे क्या करेंगे, preboard को मैनेज करने के चक्कर में उन्हें बोर्ड ख़राब कर देते हैं। तो उसी चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं और कि क्या चीज़ आपको preboard के एग्जाम में ध्यान रखनी चाहिए और preboard देना चाहिए या नहीं और कितने preboard देने चाहिए, इस चीज़ के बारे में आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस preboard के बारे में एक चीज़ आपको बताता हूँ, ये preboard जो होता है इसका मतलब ये preboard मतलब बोर्ड से पहले एक आपका एग्जाम होता है जो कि आपका सेम बोर्ड जैसा होता है, मतलब पेपर बोर्ड जैसा नहीं होता, बट हाँ उसका जो पैटर्न होता है और जो आपको माहौल मिलेगा preboard में आपको बोर्ड जैसा माहौल मिलता है। स्कूल वाले आपको कंडक्ट कराते हैं preboard, वो इसलिए कि आपको एक बोर्ड वाला माहौल मिल जाए, क्योंकि कुछ टेंथ के बच्चे ऐसे जो पहली बार बोर्ड दे और पहली बार बोर्ड देते देते वो ये सोचते हैं, एक तो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा प्रेशर होता है अपना सोसाइटी पेरेंट्स की तरफ से कि भैया आपकी यार बोर्ड है और हमें ज़्यादा अच्छे नंबर स्कोर करने हैं, तो उस चीज़ को रिमूव करने के लिए वो आपको थोड़ा सा हैबिचुअल करने के लिए ये आपके preboard एग्जाम कराया जाता है, कंडक्ट कराया जाता है। काफ़ी स्कूल में preboard एग्जाम तीन बार भी होता है, काफ़ी स्कूल में दो बार भी होता है, किसी में चार बार भी होते हैं, राइट। तो अब आपका क्वेश्चन ये होगा काफ़ी ज़्यादा बच्चों कि भैया preboard क्या देने ज़रूरी है या नहीं। preboard आपको देने चाहिए, एक बिल्कुल मैंडेटरी बात नहीं कि नहीं दिए तो बोर्ड में फेल हो जाएंगे, बट preboard आपको देने ज़रूर चाहिए, राइट, क्योंकि preboard से आपकी तैयारी का आपको पता चलेगा, preboard से आपको पता चलेगा कि आपका कितना सिलेबस हो चुका है और आपको कितनी अभी तैयारी करनी है। ऐसे भी काफ़ी ज़्यादा बच्चे हैं जिन्होंने preboard दिए जिनके तीस नंबर आए और वो बोर्ड में अपना नाइन्टी परसेंट स्कोर करा है। तो डिपेंडिंग ऑन कि आपकी तैयारी कैसी है preboard में, बोर्ड के अकॉर्डिंग आप उसी तरह से तैयारी करना अपना स्टार्ट कर देना। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं। काफ़ी बच्चे ये सोचते हैं कि भैया जो हमारे preboard एग्जाम होने वाले हैं और हमने अगर preboard में अच्छा नहीं करा, सपोज that कि हमारे preboard में थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट आए हैं और मतलब बहुत ज़्यादा पैनिक ज़्यादा फैल जाता है कि भैया preboard देने ज़रूरी है, preboard अगर नहीं देते, क्योंकि काफ़ी बच्चे क्या होते हैं कि वो बहुत कम तैयारी के साथ जाते हैं preboard में, क्योंकि कुछ बच्चे क्या होता है अपना सिलेबस उनका तभी स्टार्ट हुआ रहता है preboard से पहले। तो अब अगर आपके preboard में थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट आए तो क्या बोर्ड में नाइन्टी परसेंट नहीं आ सकते? ऐसी बात नहीं है, आप क्लियर कर सकते हो, बोर्ड अच्छे नाइन्टी परसेंट से क्लियर कर सकते हो, डिपेंडिंग ऑन कि आप कितनी तैयारी कर रहे हो। मैं अभी आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि ऐसे काफ़ी ज़्यादा बच्चे जिनके preboard में थर्टी फोर्टी परसेंट आए और बोर्ड में नाइन्टी परसेंट स्कोर कर रहे हैं। preboard के मार्क्स जो होते हैं वो टीचर थोड़ा सा टाइट मार्किंग करते हैं, ठीक है, नंबर काट काट के देते हैं कि जिससे बच्चे को ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस ना आए बच्चे में कि भैया अब तो मैं preboard में या अब तो हमारे जो एग्जाम्स हैं वो उसमें एट्टी परसेंट आ चुके हैं तो मैं अपनी तैयारी थोड़ी सी ढीली कर देता हूँ, ठीक है। तो अपनी तैयारी को आप स्लो ना करें preboard के मार्क्स पर देखकर, और preboard के मार्क्स को देखकर ऐसे भी ना हो कि भैया मैं तो preboard में फेल हो गया तो मैं बोर्ड में फेल हो जाऊँगा।
ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि जो बच्चा preboard में फेल हो गया वो बोर्ड में फेल हो जाएगा, इस बात का कोई सेंस नहीं। Preboard एक नॉर्मल आपके एग्जाम होता है, हाफ ईयरली एग्जाम मान लो, राइट। अगर आपको preboard से इतना डर लग रहा है तो preboard को एक हाफ ईयरली एग्जाम मान लो, पैनिक नहीं होना, राइट। काफ़ी बच्चे preboard की जो तैयारी है ना वो उसके लिए एक अलग पैटर्न बना लेते हैं, उसके लिए एक अलग स्ट्रेटजी बना लेता है। Preboard ke liye अलग स्ट्रेटजी क्यों बना रहे हो, उसका कोई जरूरत नहीं है। Preboard एग्जाम होता है उसके लिए आपको अलग स्ट्रेटजी बनाने की जरूरत नहीं है। सेम ही आपको थ्रू आउट बोर्ड के लिए पढ़ना है और जैसे आपके preboard अब बीच में आ गए तो उनके लिए आपको अपनी तैयारी स्टार्ट कर देनी है। तो एग्जाम के लिए आपको जो पढ़ना है वो सिलेक्टेड पढ़ना है और ऐसा नहीं कि अलग तैयारी करनी है, कुछ बोर्ड से डिफरेंट तैयारी करनी है, तैयारी वही करनी है। बीच में आपके अगर दो preboard आ गए, तीन preboard आ गया, एक preboard आ गया, आपको उनकी तैयारी करनी है, ठीक है। सिलेबस वही है, तैयारी वही करनी है जो आप boards के लिए कर रहे हो, जो boards. और हाँ एक चीज़ और, जो बोर्ड का पेपर है वो बहुत ज़्यादा आसान आता है as compare to preboard. जब मैं अपने preboard का पेपर देखा, जब मैंने बोर्ड का पेपर देखा तो उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क था, बहुत ज़्यादा फ़र्क था। बोर्ड बहुत आसान आता है as compare to preboard. तो preboard को इतना ज़्यादा टाइट ना लें, इतना ज़्यादा मतलब प्रेशर ना लें preboard का कि अगर preboard बेकार गए तो क्या होगा, अगर preboard ऐसे गए तो क्या होगा, क्योंकि मेन चीज़ है वो आपका बोर्ड है, मार्क्स है वो बोर्ड के जुड़ना है। हाँ अब एक बात आती है कि जी भैया मार्क्स जुड़ेंगे या नहीं। देखो जबकि इंटरनल मार्क्स होते हैं वो आपको मिलने हैं, ठीक है, जो आपके ट्वेंटी मार्क्स होते हैं इंटरनल, अगर class 10 की बात करूँ तो आपको मिल जाते हैं, डिपेंडिंग ऑन कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही throughout the year, depending on कि आपकी क्लास टेस्ट हाफ ईयरली और preboard का उसमें थोड़ा बहुत देखा जाता है, बट यानी कि कंप्लीटली आपके preboard पर ही डिपेंड होंगे। जो आपके बोर्ड के मार्क्स होंगे, जो आप मतलब रिटर्न एग्जाम दोगे जो बोर्ड में सेंटर पर जाकर, उनका preboard से कोई मतलब नहीं होता, कोई लेना देना नहीं होता। Preboard it's just for the practice, preboard it's just for कि आप अपने आप को पहचान पाओ कि आपकी कितनी तैयारी हुई है, राइट। तो मतलब अलग एक्स्ट्रा स्ट्रेटेजी करने की ज़रूरत नहीं है, लीनियंट लेना है, मज़े में लेना है। और मेरे तो आज तक किसी ने preboard के मार्क्स पूछे नहीं, अब तो बोर्ड के ही पूछने बंद कर दिए लोगों ने। एक टाइम पर ऐसा होता है कि आपके बोर्ड के मार्क्स भी नहीं पूछे जाते कहीं पर, जब आप अपनी ग्रेजुएशन कर लेते हो या जब आप किसी अच्छे कॉलेज से प्लेसमेंट ले लेते हो तो आपके बोर्ड के मार्क्स भी नहीं पूछे जाते हैं। Preboard तो दूर की बात हो गई, ठीक है। तो प्रेशर मतलब preboard का बिल्कुल भी अच्छे से देने जाओ, जितनी तैयारी हो उतनी तैयारी के साथ जाओ, सही तैयारी के साथ जाओ। ऐसा नहीं कि preboard के चक्कर में आप मार्क्स लाने preboard में, जितनी तैयारी है जेन्युइन, जितनी तैयारी है उस तैयारी को लेकर अपने preboard में जाकर बैठना जेन्युइन। बीस परसेंट की तीस परसेंट की तैयारी जाओ देने, देखो पेपर कैसा आता है। फेल भी हो गए तो कोई दिक्कत नहीं preboard में, आपको ये तो पता चला कि मेरी एक्चुअली कितनी तैयारी है। जो मेन आप बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हो उसके लिए आप प्रिपेयर तो हो जाओगे कम से कम। तो preboard की बिल्कुल टेंशन लेने नहीं, जस्ट चल रहा है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और हालांकि मैं वीडियो अपलोड करता रहूँगा, अभी थोड़े टाइम से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था, बीच में थोड़ा सा मैं डे टू डे लाइफ में बिजी हो गया था ज़्यादा ही, बट हाँ अब रेगुलरली वीडियो डालने में स्टार्ट करूँगा। और आपको मुझे टॉपिक बताना है किस किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, और मैथ और साइंस से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियो, स्ट्रेटजी वीडियो आपको मिलती रहेंगी, चैनल पर आती रहेंगी। एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है, और ऐसे ही अब तक साथ देते आए हो तो आगे भी ऐसे साथ देना है। चलो चलो आपसे मिलते हैं next video. Thank you so much, bye, take care, good bye, see you soon in the next video, bye.